नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel best notes tutorials में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप कैसे भी किसी भी नंबर को टू डिजिट नंबर से इजीली डिवाइड कर सकते हैं। कन्वेंशनल मेथड आप सभी को आता है करना। आज मैं आपको shortcut method कह सकते हैं या इजी मेथड कह सकते हैं किसी भी नंबर को डिवाइड करने का बताने जा रही हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए आपको नंबर दिया गया बच्चों nine two one six divided by seventy two. तो बच्चों, जब अगर आपके पास ये क्वेश्चन है तो आपको दिमाग में एकदम वही कन्वेंशनल मेथड आ गया होगा कि सेवेंटी टू को यहाँ लिखो, नाइन टू वन सिक्स को यहाँ लिखो एंड then solve करो इस तरीके से। ठीक है, आज हम इस मेथड को बच्चों नहीं करेंगे। आज मैं आपको बताऊंगी इजी मेथड सॉल्व करने का। तो उसके लिए हम क्या करेंगे बच्चे, देखो आपको क्या करना है, जैसे सेवेंटी टू है तो जो सेवन है आप उसको ऐसे लिखोगे और जो टू है उसको आप फ्लैग बना दोगे। ठीक है, अब इसका क्या यूज़ होगा मैं अभी आगे बताऊंगी। अब हमारे को कौन से नंबर को डिवाइड करना है दोस्तों, नाइन टू वन सिक्स, हमें इसको डिवाइड करना है। अब हम क्या करेंगे, जो लास्ट नंबर है यहाँ पे एक बार लगा देंगे। इस बार का मतलब क्या है बच्चों, इसका ये मतलब है जब हम इस पॉइंट पे पहुंचेंगे तो हमारे को क्या करना है, यहाँ पे पॉइंट लगाना है। आइए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले बच्चों नाइन, जो हमारा पहला नंबर नाइन है इसको डिवाइड कीजिए सेवन से, सिर्फ सेवन से डिवाइड करना है। तो सेवन वन जो सेवन, रिमाइंडर कितना बचा बच्चों टू। तो जो रिमाइंडर बचा उसे हम क्या करेंगे, यहाँ लिख देंगे। नंबर कितना आ गया बच्चों हमारे पास ट्वेंटी टू, तो इसे ट्वेंटी टू को यहाँ लिख दीजिए माइनस। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी जो फ्लैग वैल्यू है उसको हम अपने क्वोशेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे और ट्वेंटी टू से माइनस कर देंगे। तो फ्लैग वैल्यू क्या है टू और क्वोशेंट कितना है वन। ठीक है, तो हमारी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी ट्वेंटी। अब हम क्या करेंगे, इस ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे किससे, दोबारा से सेवन से। तो बच्चों नंबर क्या आएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री से ट्वेंटी वन, तो ये टू से जा रहा है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे टू फोर्टीन। ठीक है, रिमाइंडर कितना बचा सिक्स, तो सिक्स को हम यहाँ लिख देंगे। ठीक है, अब हमारा नंबर क्या बना बच्चों सिक्सटी वन। अब हम क्या करेंगे, फिर से वही करेंगे स्टेप, हमारा जो क्वोशेंट है उसको फ्लैग वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे और सिक्सटी वन से डिवाइड कर देंगे। तो क्वोशेंट कितना है टू, रिमाइंडर कितना है टू, तो बच्चों नंबर क्या आ जाएगा फिफ्टी सेवन। अब हम इस फिफ्टी सेवन को डिवाइड करेंगे फिर से सेवन से, तो हमारा क्या जाएगा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। ठीक है, रिमाइंडर कितना बचा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, रिमाइंडर बचा वन, तो वन को हम यहाँ लिख देंगे। अब क्योंकि हम यहाँ बाहर तक पहुँच गए तो इसे पॉइंट लगा दीजिए। फिर से अब आपको क्या करना है, नंबर लिख लीजिए सिक्सटीन माइनस, अब मैंने अभी आपको क्या बताया था, आपको क्या करना है, क्वोशेंट की वैल्यू से फ्लैग वैल्यू को मल्टीप्लाई करना है। क्वोशेंट की वैल्यू क्या है एट और फ्लैग वैल्यू क्या है टू, तो इसको हम करेंगे तो बच्चों क्या आएगा आंसर जीरो, तो पॉइंट जीरो। तो इस क्वेश्चन में बच्चों हमारा क्वोशेंट क्या हुआ वन टू एट एंड जो रिमाइंडर है वो क्या हुआ जीरो। आया सबको ये ट्रिक समझ में, ये मेथड समझ में? दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.